सेनी महला पिंजोर की तंग और तूटी गलियों से होकर जाना पड़ता है अंतिम संसकार में, सरकार को कराया गया था अवगत नहीं हुई कोई कारवाई पिंजोर वेलफिर एसोसेशन एम वाइड हाउस पिंजोर के मडी समाज से भी संत्राम शर्मा ने हर्याना सरकार से मांग करते हुए सोमवार के दपहर को बताया कि पिंजोर शेहर का एक मत्तर रामबाग जो कि स्यानी महला और बाइपास के किनारे पर है जहां पर आए दिन अन्तिम संसकार के लिए जारे लोगों के पाउँ फिसल जाते हैं और लोगों की मांग है कि यह रास्ता यादविंद्रा गार्डन पिंजोरों के सामने सरकारी नरसरी से दिया जाए जिससे रास्ता चोड़ा मिलेगा और हर आने जाने वाले लोगों को भी सुविधाई मिलेंगी अंतिम संसकार में जाने के लिए बजर्गों महिलाओं को जो चलने सकते हैं लोग कारों से असानी से जा सकेंगे क्योंकि स्याणी मोला पिंजोर की गलियां तंग और उबड़ खावड पड़ी हैं जिस पर बजर्ग चल कर नहीं जा पाते हैं इसके लावा अर्थी को कांदा देकर चलने वाले लोगों के भी दिखते हो रही हैं क्योंकि कई बार संतूरन बिगणने और पाम फिसलने की कई घटनाएं रामबाग रोड़ पर हो चुकी हैं इस बंद में पिंजोर शेयर की अन्य संस्ताओं ने भी आवाज उठाई थी और इस बारे में लिखित अवगत कराया गया था मगर इस पर किसी ने कोई ध्यान नहीं दिया है स्याणी महला पिंजोर की तंग गलियों और उबडखाबड रास्तों के बीच से होकर पिंजोर शेयर के लोग रामबाग में अपने पिरिये जनों के अंतिम संस्कार को जाते हैं स्यानी मोहला पिंजोर नगर परिशद कालका के एरिया के अधीन है और यहां जनस्वास्ते भाग ने भूमिगत सीवरेज की पाइपलाइन बिचाई थी जिसके बाद सड़क को तोड़े हुए छे महिनों से उपर का समय हो चुका है लेकिन अभी तक पिंजोर से रामबाग मे जाने के लिए यादिमंदरा गार्डन के सामने से सरकारी नर्स्री से रास्ता दिलवाने की मांग पिंजोर वैलफिर एस्टेशेशन के प्रधान एम वाइट हाउस के एमडी समाज से भी संत्राम शर्मा ने हर्याना सरकार से की थी लेकिन अभी तक इस रोड पर कोई कारव में आने के लिए फिसलन भरे रासते से उकर आना जाना पड़ रहा है पिंजोर वैलफिर एस्टेशन के प्रधान एम वाइट हाउस पिंजोर के एमडी समासेवी संत्राम शर्मा कॉंग्रस वरिष्ट नित्री एम समासेवी पावनकुमारी शर्मा ने हर्याना सरकार से पिंजोर रामबाग के लिए गाडन के सामने से रास्ता देने की मांग पर जोर दिया है मेरे नाम राशी संतराम जी ने बताया कि सड़क का बहुत बुरा है लगो तो हम देखी रहे हैं कि यहां पटाई हुई हुई है और अगर बरसात में किसी की बॉड़ी लेके आएंगे तो बुजूर को भी आते हैं साथ में जवान भी आते हैं तो ये सरकार को हमारी भारतिय जन्ता पार्टी को और जो रेना सरकार है उसको चताएं कि भी सड़का हाल कितना मड़ा है जहां सबने जाना है हम क्यों इसको भूले बैठे हैं